हेलो नमस्ते आदाब सस्रीकाल मैं हूँ आजय और वाचिंग फूग बेली आज का वीडियो उनके लिए जिनको खाना और खिलाना तोनों पसंद है जी हाँ मैं रेस्टरेंट बिजनेस की बात कर रहा हूँ एक लौती इंडस्टरी जो 70 लाक से भी जादा लोगों को जॉब प्रोवाइड करती है एक ऐसी इंडस्टरी जिसकी नेट वर्थ 4 लाक करोड से भी जादा है 15 लाक से भी जादा रेस्टरेंट होने के बावजूद आज भी इस बिजनेस का पोटेंशल उतना ही है जितना पहले था एक ऐसी इंडस्टरी जिसका ग्रोथ रेट 10% पर यर है जिसमें QSR एक सबसे फास्टर ग्रोइंग फॉर्माट है जो 18% एन्वल ग्रोथ से बढ़ रहा है और उसके बाद casual dining जो second popular segment है जिसकी market value धाई लाक करोड रुपे से भी जादा है और तीसरा most popular segment है cloud kitchen, online delivery, especially जो कोविड के बाद काफी popular हुआ है जिसकी annual growth सबसे जादा है 25% per year और इसमें 35% vegetarians को cater करते हैं जिसमें North Indian सबसे जादा popular है आजकल restaurant start करना सबका dream है लेकिन ये इतना आसान नहीं है इसमें काफी complexity है और मेरे recent survey के हिसाब से हर 3 में से 2 लोगों को अपना restaurant खोलना है आपको तो पता ही होगा एक restaurant खोलने के लिए ये जो मैं 7 steps बताने जा रहा हूँ ये बहुत ज़रूरी है आपको एक market research करना बहुत ज़रूरी है जिसमें आपका vision, mission, target market audience, आपका financial budget वो सब अच्छे से lay down होना चाहिए थर्ड, location choosing, location choosing is the most important factor in restaurant opening जैसे कि एगर film industry में 3 चीज़े important हैं entertainment, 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 restaurant industry में भी 3 चीज़े बहुत ज़रूरी हैं वो है location, location, location और इसमें 3 चीज़े बहुत ज़रूरी हैं जो कि आपका rent, target market audience and the size of the space is very important 4th, आपको permits and licenses के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए और अगर नहीं भी है तो आप इसको outsource कर सकते 5th, hiring the right staff and developing the right menu as per the market audience and then of course 6th, जिसमें आपके kitchen equipments, restaurant furnitures and interior वगेरा शामिल होता है After all of this, of course, you need to promote and market your restaurant ये सारे summarize steps हैं जिसके उपर मैं detailed video बहुत ही जल लेके आऊंगा तो अगर आप restaurant owner हैं या फिर aspiring restauranteur हैं तो नीचे subscribe का बटन जरूर दवा ले ताकि आपको ऐसी ही videos मिलती रहें Thank you for your time, please like, share and subscribe and keep watching Folkbelly